नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Magnet Brains. मैं हूं आपका maths mentor Rahul. Good morning, good afternoon, good evening, whenever you are watching this session my dear students. आपको पता है कि मैं अपने हर सेशन के स्टार्टिंग में यही बातें करता हूं कि हम कर रहे हैं हमारी राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा की तैयारी, और इसके लिए हम लोग करते हैं हर बार हमारे कॉन्सेप्ट लर्न करने के बाद कुछ क्वेश्चन सॉल्व एंड उसके बाद हम रुख करते हैं किस तरफ, जी हाँ बिल्कुल, जैसा कि आप देख सकते हैं PYQ की तरफ, मतलब पिछले वर्षों में जिस जिस राज्य में जो जो सवाल इस टॉपिक से संबंधित आए हैं उन सबको पढ़ने का हम प्रयास करते हैं, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार ये क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं, वरना किसी और स्टेट के आपके स्टेट में भी आ सकते हैं। तो ये काफी अच्छी प्रैक्टिस मानी जाती है ntse के लिए। एंड हाँ, एक विशेष सूचना, काफी किताबों में या काफी प्राइवेट पब्लिकेशंस में जो चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है बेसिक ऑपरेशन ऑन arithmetic, ये काफी किताबों में किसी दूसरे नाम से भी जाना जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पे काफी किताबों में इसको कहते हैं commercial mathematics. तो कृपया एक बार अपने बुक में अच्छे से देख लें कि टॉपिक क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, उसके बाद पढ़ाई स्टार्ट करें। ये ना सोचें कि ये टॉपिक जो हम पढ़ रहे हैं वो आपकी किताब में नहीं है, बिल्कुल है, नाम अलग हो सकता है, चैप्टर का क्रम अलग हो सकता है, लेकिन टॉपिक सारे लगभग सेम ही रहते हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखें। क्या नाम बताया, कंपेयरिंग क्वांटिटीज के नाम से भी होता है। चलिए, तो आज हम रुख करने वाले हैं हमारे previous year questions का। काफी सारे क्वेश्चन से काफी मजा आने वाला है, काफी इंटरेस्टिंग है और आपको काफी कुछ समझने को भी मिलेगा यहाँ पे। सबसे पहले आपके लिए एक छोटा सा टेस्ट है जो कि होता है आपके देखने की शक्ति का। क्या आपको यहाँ पे पेन चलता हुआ दिख रहा है? वेरी गुड। नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, अभी दिख रहा होगा। यस सर, गायब भी हो गया। जी सर, चलिए बहुत बढ़िया। अब हम करेंगे यहाँ पे इसको नीचे और स्टार्ट करेंगे हमारे पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, by selling 12 oranges for a rupee, ठीक है, अ मैन लूजेस 20%, ठीक है, how many for a rupee should he sell to gain 20%, ठीक है, यदि एक रुपए में 12 ऑरेंजेस बेचे जाएंगे, ठीक है, कितने रुपए में, एक रुपए में 12 ऑरेंजेस, ठीक है। अब यार एक रुपए में 12 ऑरेंजेस मतलब मैं इसको ऐसे लिख दूं कि 100 पैसे में 12 ऑरेंजेस, बात तो बराबर ही है। यस सर, क्योंकि एक रुपए में कितने होते हैं सर, 100 पैसे होते हैं, ठीक है। तो अब मुझे पता लगाना है एक ऑरेंज की सेलिंग प्राइस। एक ऑरेंज की सेलिंग प्राइस होगी 100 बाय 12। वो जो 12 था वहां डिवीजन में मल्टीप्लीकेशन में था, यहां जाएगा तो आपको मिल जाएगी एक ऑरेंज की सेलिंग प्राइस, ठीक है। तो आपको सेलिंग प्राइस पता है, एसपी पता है कितनी, 100 बाय 12। अच्छा ये आई कैसे सर, 20% लॉस होने के बाद आई, मतलब अगर आप कॉस्ट प्राइस को मान रहे हैं एक्स, ठीक है, तो x minus twenty percent of x करने पे आपको मिल रहा है 100 अपॉन 12, ठीक है। कॉस्ट प्राइस में से आपने लॉस को हटाया तो आपको मिल गया 100 अपॉन 12। क्या आपको ये समझ में आया? Yes sir.
अब यहाँ पे जब आप इसको सॉल्व करेंगे 20% मतलब 20 by hundred into x is equal to hundred upon twelve, ठीक है। सॉल्व करेंगे इसको आप तो ये हो जाएगा वन बाय फाइव, ठीक है। X minus x by five करेंगे तो आपको मिलेगा कितना यहाँ पे हंड्रेड अपॉन ट्वेल्व, यदि मैं गलत नहीं हूं तो, है ना। अब यहाँ पे इसको आप सॉल्व करेंगे एलसीएम लेने के बाद तो हो जाएगा five x minus x upon five equals to hundred upon twelve. तो आपको मिलेगा यहाँ पे four x upon five equal to कितना हंड्रेड अपॉन ट्वेल्व। एक्स की वैल्यू निकालने के लिए क्या करोगे सर, क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जी हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। तो आपको मिलेगा x इक्वल टू, अगर मैं इसी को कंटिन्यू करूं, 100 में इंटू हो जाएगा 5 और नीचे आ जाएगा कितना 12 इंटू फोर, तो 100 इंटू फाइव हो जाएगा 500 अपॉन 12 इंटू फोर कर सकते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। 12 फोर हो जाएगा 48। आप चाहें तो कैंसिल भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे 5 और 4 जब आप कैंसिल करेंगे आपका आंसर आएगा 0.8, क्योंकि एट फाइव फाइव एट होता है 40, तो 0.8 है वहां पे ऊपर, इसको आप यहां पे भी लिख सकते हैं, तो आपका आंसर आ जाएगा 100 अपॉन 0.96। 0.96 कितना सर, ये हो जाएगा ट्वेल्व इंटू एट करेंगे तो होता है 96, एक डेसिमल तो 9.6, सॉरी 100 अपॉन 9.6, ठीक है। क्या ये समझ में आया? यस सर। ये हो गई आपकी क्या, ये हो गई आपकी कॉस्ट प्राइस। अब आपको क्या करना है, इस पे 20% प्रॉफिट चाहिए। क्या चाहिए? इस पे 20% प्रॉफिट आपको निकालना है। तो हम कैलकुलेशन करने के लिए थोड़ी जगह की कमी है, इसलिए हम यहां पे इसको कर देते हैं इरेज। मैं दोनों तरीके से लिख देता हूं ताकि हमें कैलकुलेशन में हेल्प हो जाए जब भी हम कैलकुलेट करेंगे आगे हमारा सेलिंग प्राइस, ठीक है। दूसरा क्या तरीका था सर, दूसरा था 500 डिवाइड बाय 12 फोर 48, ऐसा कुछ है ना। चलिए अब हम निकालते हैं न्यू एसपी। अब न्यू वाली एसपी में क्या हो रहा है कि सर जो सीपी था उसमें 20% प्रॉफिट जोड़ दिया, ठीक है। तो आपका x प्लस ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा sir, 20 into hundred divide by hundred upon into x, ठीक है। कैंसिल करोगे आप इसको वन अपॉन फाइव, ये हो जाएगा x plus x upon five, ठीक है। और सॉल्व करेंगे आप इसको तो ये हो जाएगा five x plus x upon five, ठीक है। ये हो जाएगा आपका न्यू एसपी मतलब सिक्स एक्स अपॉन फाइव। आपको एक्स की वैल्यू पता है, सिर्फ आपको यहां पुट करके अपनी सेलिंग प्राइस निकालनी है। तो जब आप इसको पुट करेंगे आपको मिलेगा सिक्स बाय फाइव और एक्स की जगह आप रख दो पांच सौ बाय फोर्टी एट। देखो दोनों ऑप्शन खुले रखे हैं अपन ने, और जानबूझ के ये वाला यूज किया क्योंकि इसमें कैंसिल करना आसान है, वहां पे हंड्रेड बाय नाइन पॉइंट सिक्स में कैंसिल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता। यहां पे आपने करा फाइव और ये तो हो जाएगा हंड्रेड, सिक्स और यहां हो जाएगा एट।
तो आपका एसपी आया हंड्रेड अपॉन एट। आपने एसपी शुरू कहां से किया था सर? हंड्रेड अपॉन ट्वेल्व, और यहां पे आ गया हंड्रेड अपॉन एट। अच्छा, ये जो सौ अपॉन ट्वेल्व था उसका मतलब क्या था सर? उसका मतलब था कि भाई बारह ऑरेंज के सौ पैसे। तो जब सौ बाय एट करोगे, हंड्रेड बाय एट करोगे तो उसका मतलब क्या होगा सर? उसका मतलब होगा इसी लॉजिक से कि सौ पैसे के आठ ऑरेंजेस, कितने? आठ ऑरेंजेस। तो मतलब एक रुपए के कितने ऑरेंजेस? आठ ऑरेंजेस होने चाहिए। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। जिस लॉजिक से हम गए थे उसी लॉजिक से हम वापस आए और हमारा न्यू एसपी निकाला हमने। क्या है हमारा न्यू एसपी? कि भाई एक रुपए में आठ ऑरेंज बेचो, आपको बीस रुपए का फायदा होगा, बीस परसेंट का सॉरी। अगर एक रुपए में आप पहले कितना बेच रहे थे? बारह, तो आपको नुकसान हो रहा था, पर अब अगर आप बेचेंगे तो आपको फायदा होगा। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नो सर। चलिए हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब हमारा आंसर क्या था? ऑप्शन सी हमारा भी सही है, इनका भी सही है। चलिए कंप्यूटर जी ने भी हमें परमिशन दे दी है तो हम आगे बढ़ जाते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, the compound interest is 6.4 more than the simple interest, ठीक है। If the year, if the sum is lent for two years, तो टाइम कितना आपका? दो साल है, एट परसेंट है rate of interest, compound interest, ठीक है। Then the sum will be, आपको क्या क्या बताना है? आपको सम बताना है। यदि आपको क्या दिया है सर? टाइम दिया है टू इयर्स, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है आठ परसेंट, ठीक है, और दोनों का गैप किसका? C I minus S I है आपका कितना? ए सिक्स पॉइंट फोर जीरो। तो पहले आपको सी आई और एस आई निकालना पड़ेगा। सी आई निकालने के लिए हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं है, हमें क्या करना पड़ता है? अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस करके अपना आंसर निकालना पड़ता है। तो यदि मैं अमाउंट को मान, प्रिंसिपल को मान रहा हूं एक्स, तब अमाउंट कैसे निकलेगा यदि प्रिंसिपल है एक्स? सर यदि प्रिंसिपल है एक्स तो अमाउंट निकलेगा A equals to X into one plus eight upon hundred whole power two, ठीक है। और सी आई हो जाएगा कि ये जो x इंटू हमने किया है ना, one plus eight upon hundred whole divide whole power two minus x, जो कि भाई जब आप अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस करते हैं तब आपको मिलता है सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है, कंपाउंड इंटरेस्ट। अब जरा सिंपल इंटरेस्ट की बात कर लो, सिंपल इंटरेस्ट तो सिंपल है, वो क्या करता है sir? Principal into rate into time whole divide by hundred, बस इतना ही करना होता है। तो यहां कितना हो जाएगा सर? ये हो जाएगा एट टू जा सिक्सटीन एक्स अपॉन हंड्रेड।
ठीक है, और कोई शंका मन में नहीं सर, आसान था ये जी सर। देखो ऐसा ही क्या होता है, P into R into T upon hundred हमने लिख दिया। चलो अब यहां थोड़ा कैलकुलेशन कर लेते हैं, तो यहां आपको मिलेगा कितना आएगा यहां पे सर, ये हो जाएगा, अगर आप 8 और 100 को कैंसिल करेंगे 4 के टेबल से तो 4 टू जा एट और यहां आ जाएगा 4 कितने जा, फोर ट्वेंटी फाइव जा, है ना, यस सर। चलिए तो x इंटू यहां पे आप लेंगे एलसीएम, तो 25 प्लस 2 होल अपॉन 25 का स्क्वायर माइनस एक्स, ठीक है। अब आप 25 प्लस 2 करेंगे कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा। तो यहां पे आपको मिलेगा 27 x इंटू 27 का स्क्वायर होल डिवाइड बाय 25 का स्क्वायर माइनस एक्स। अब इन दोनों को जब आप सॉल्व करेंगे और उसमें से बात फिर ऐसा ही माइनस करेंगे तब जाके आपका आंसर आएगा। तो मतलब अगर मैं इसको और थोड़ा फर्दर सॉल्व करने का प्रयास करूं ताकि हमारे पास थोड़ी सिंपलीफाइड टर्म्स आ जाए, तो आपको मिल रहा है सी आई इक्वल्स टू सत्ताईस एक्स, सत्ताईस स्क्वायर एक्स, है ना, नीचे था 25 स्क्वायर, जिसका अगर एलसीएम लेंगे आप तो हो जाएगा माइनस यहां पे 25 square x whole divide by 25 square. क्या ये ठीक है? मैं क्या कर रहा हूं, मैं स्क्वायर की वैल्यूज नहीं लिख रहा हूं, मैं डायरेक्टली वहां पे केवल एलसीएम लेके आंसर लिख रहा हूं। उसका रीजन है, रीजन ये है कि सी आई हो जाएगा यहाँ पे एक्स कॉमन लेके अंदर 27 का स्क्वायर माइनस 25 का स्क्वायर, ठीक है, and this is divided by 25 का स्क्वायर, जिसको आप 625 भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए सी आई आपने और थोड़ा सॉल्व किया, ये हो गया A square minus B square. Calculation कैसे करेंगे, A square minus B square का यूज करके, तो आपको मिलेगा एक्स 27 में से 25 गया 2, और 27 और 25 को आपने जब ऐड किया तो 27 और 25 को जब आप ऐड करेंगे आपको क्या मिलेगा, 7 5 12 2 2 4 1 5, यदि मैं गलत नहीं हूं तो कितना 52। तो यहां पे आपको मिलेगा 52 अपॉन 625। आपका स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि इन दोनों को माइनस करने पे कितना आएगा सर, इन दोनों को माइनस करने पे आना चाहिए हमारे पास 6.40, ठीक है। चलिए कैलकुलेशन अब करने का पार्ट आ गया, मेन अब वही बाकी है। तो आप क्या करेंगे, तो आपका हो जाएगा यहाँ पे इधर था कितना 52 इंटू टू करेंगे, टू टू जा फोर, एक और फाइव टू जा टेन, तो 104 लिख दूं मैं यहाँ पे, 104x अपॉन 625 माइनस सोलह x upon hundred is equal to six point four one. क्या ये ठीक है? क्या बोला मैंने, आपने 52 इंटू टू किया है 104, अब बस इनको सॉल्व कर देंगे, हमें हमारा आंसर मिल जाएगा, ठीक है। 625 और 100 का एलसीएम हमें लेना पड़ेगा, कितना होगा सर, ये 25 इंटू पच्चीस है, ये 25 इंटू चार है, ठीक है।
अगर आप ऐसे लिखें इसको तो यह है 25 फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव और यहाँ पे है 25 फाइव इंटू फोर, ठीक है। आप चाहे तो कुछ कैंसिल कर दीजिए, जैसे यहाँ पे आप क्या कैंसिल कर सकते हैं, फोर वन जा फोर फोर जा, कैलकुलेशन आपका आसान हो जाएगा। One zero four x upon twenty five into twenty five minus four x upon twenty five. अब करना क्या एलसीएम के लिए, केवल इसमें एक पच्चीस और गुणा करना है, आपका काम हो जाएगा। चलिए अब आपने जब इसको 25 और गुणा किया तो ये हो जाएगा एक सौ चार एक्स, पच्चीस इंटू गुणा करोगे तो हो जाएगा 100, क्योंकि 25 इंटू चार करने पे आएगा 100 और नीचे आएगा 625 इक्वल टू 6.41। माइनस किया आपने, आंसर आया four x upon six twenty five equal to six point four one. तो x हो जाएगा आपका six point four one into six twenty five whole divide by four. क्या ये ठीक है? 6.40 है, सॉरी मैं 6.41 वही सोच रहा था मैं कि कैलकुलेशन कैसे होगा। 4040, यहाँ पे भी 40। चलिए अब 6.4 और 4 तो हो जाएंगे कैंसिल। कैसे सर? 4 वन जा यहाँ पे हो जाएगा कितना सर? 4 वन जा 4, ये 1.6 आएगा बिकॉज 16 इंटू चार करते हो तो 64 आता है, तो वहां पे 4 वन जा 4, 4 सिक्स ट्वेंटी फोर, कितना आया 1.6 इंटू सिक्स ट्वेंटी फाइव, बस उतना ही करना है। तो 1.6 इंटू सिक्स ट्वेंटी फाइव यदि हम करेंगे तो 625 इंटू वन पॉइंट सिक्स, छह पंजे तीस, जीरो यहाँ तीन ऊपर, सिक्स टू ट्वेल्व, इलेवन कितना हो जाएगा फिफ्टीन, पांच यहाँ एक ऊपर, थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन और नीचे आएगा यहाँ पे सिक्स टू फाइव। चलिए ये जीरो, पांच और पांच दस, सात और दो नौ एक दस, छह और तीन नौ एक दस, डेसिमल लगाया आपने, हजार आएगा आपका आंसर। तो ऑप्शन डी होगा आपका आंसर कितना, थाउजेंड। थोड़ा लेंदी है प्रोसेस, लेकिन अब सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट में आप यही करते हैं, पूरा प्रॉपरली आपको सॉल्व करके आंसर निकालना पड़ता है। क्या आपको ये समझ में आया? क्या किया आपने? आपने पहले सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट को देखा, फिर आपने सिंपल इंटरेस्ट को देखा, कैलकुलेशन जहां पे शॉर्ट ट्रिक लग सकती है वहां पे हमने लगा दी। यहाँ पे A square minus B square use किया, यहाँ पे एलसीएम लेने की जगह पहले हमने कैंसिल किया ताकि डिनोमिनेटर लगभग आसपास वाले हो जाए और आसान हो जाए कैलकुलेट करना। ठीक है, चलिए आंसर आया ऑप्शन डी हजार। एक बार कंप्यूटर जी के साथ वेरीफाई कर लेते हैं, उनका जवाब भी आ रहा है ऑप्शन डी। सर इसमें और कोई शॉर्ट ट्रिक? एक तरीका यह है कि आप चारों ऑप्शन में लगा के देख लो इंटरेस्ट कितना आ रहा है दो साल का, वो आप क्विकली भी कर सकते हैं अगर आप उसमें अच्छे हैं तो, मतलब कैलकुलेशन में, बेसिक कैलकुलेशन में। अदरवाइज मेथड वाइज तो यही एक तरीका हमारे पास बच जाता है। चलिए स्क्रीन हो जाएगी यहाँ पे क्लियर और मूव करेंगे हम अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक तीन है आपका, भाई A B C D E जो है वो कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन में है, अर्थात इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है कि भाई ए अपॉन बी बराबर होगा बी अपॉन सी के, वो बराबर होगा सी अपॉन डी के, और वो बराबर होगा डी अपॉन ई के, और ये सब आपस में मिला के बराबर होंगे एक वैल्यू के के। आपको ए अपॉन ई तक जाना है, तो आप कैसे जाएंगे सर? रिवर्स ऑर्डर में चलना पड़ेगा। पहले हम d upon E equal to K से बात करेंगे, ठीक है भाई, ये एक रेशियो है तो किसी वैल्यू के बराबर होगा ना। यहां से आपको मिलेगा d equal to E K। क्या आपको ये समझ में आया? क्या मिलेगा आपको? D equal to E K, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं C अपॉन D पे, ठीक है, वो भी किसके बराबर है सर? वो भी K के बराबर है। अब D की वैल्यू आपको पता है कितना, E K, ठीक है, तो C upon E K is equal to K, तो ये हो जाएगा C equal to E K square. क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। अब आप कहां जाओगे? अब आप जाओगे B अपॉन C की तरफ, अगले लेवल की तरफ। तो भाई B अपॉन C जो है वो भी बराबर है K के, ठीक है, जहां पे आपको C की वैल्यू पता है कितना, E के स्क्वायर इंटू के, तो B हो जाएगा कितना सर? B हो जाएगा E के क्यूब के बराबर, ठीक है। अब ये हो गया B। लास्ट वाले पार्ट पे आते हैं जहां पे आपके पास है A अपॉन B, ये किसके बराबर है सर? ये भी K के बराबर है, ठीक है। अब A अपॉन B की जगह पे आप लिखोगे E K cube equal to K, तो A की वैल्यू हो जाएगी या A अपॉन E की वैल्यू हो जाएगी K की पावर फोर। क्या मिला आपको? आपको मिला A अपॉन E उल्टा आते आते किसके बराबर? K पावर फोर के बराबर, ठीक है। अब आपके ऑप्शन देखिए, आपके सारे ऑप्शन में A और B चल रहा है, ठीक है, और K की एक वैल्यू A अपॉन B भी है। कहां से आया ये? पहला वाला और लास्ट वाला। तो जब आपको A और B के फॉर्म में आंसर चाहिए तो आप K की जगह क्या लिखेंगे? A अपॉन B लिख देंगे, परंतु पावर फोर है तो वो पावर फोर रहेगी और वो क्या होगी? वो दोनों को मिल जाएगी। तो ये हो जाएगा A upon E equal to A power four upon B power four. ये ऐसा नजारा कब देखने को मिलता है? जब चीजें कैसी होती है, कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन में होती है। तो आप क्या करते हैं, उल्टा शुरू करते हैं, सॉल्व करते जाते हैं, करते जाते हैं, जब तक आप अपने गंतव्य स्थान तक नहीं पहुंच जाते। तो ई से आप डी तक गए, डी से सी से तक गए, सी से बी के पास गए और बी से फिर ए के पास गए, और फाइनली आपका आंसर आया A power four upon B power four. क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में नहीं सर। लास्ट का स्टेप क्या था कि भाई के की एक वैल्यू ए अपॉन बी भी है, आपने के की जगह उसको पुट किया, पावर फोर थी वो लग गई और आपका आंसर आ गया A power four upon B power four. Computer जी से अनुरोध, कृपया हमारा आंसर मैच कर दें। उनका आंसर आ रहा है बी, हमारा बी बी। ग्रीन सिग्नल मिलने का मतलब है हमने सही सॉल्व किया है। हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक चार, pay ratio of three employees A B C is two is to three is to five. ठीक है, क्या बोल रहा है आपसे कि तीन लोग हैं ए बी और सी, इनका पे रेशियो है two is to three is to five.
ठीक है, अब अगर इनका पे इंक्रीज हो गया है 15, 10 और 5% से, तो आपको बताना है कि कितना इनका रेशियो होगा नई वाली सैलरी का। ठीक है, तो मान लो अभी है सैलरी 2x, 3x और 5x। ठीक है, इसको मिल रहा है 15% इंक्रीज, इनको मिल रहा है 10%, इनको मिल रहा है 5%। ठीक है, करो इंक्रीज, तो पहले था 2x, अब हो जाएगा 15% ऑफ 2x। ठीक है, यहां पे इनको मिल रहा था 3x, अब हो जाएगा 10% ऑफ 3x। ठीक है, इन जनाब को मिल रहा था 5x, अब मिल जाएगा 5% ऑफ 5x एक्स्ट्रा। ठीक है, अब क्या करेंगे हम सॉल्व करने के लिए, सर यहां पे यदि हम 2x कॉमन ले लेते हैं तो अंदर हमारे पास बच जाएगा कितना सर, ये हो जाएगा 1 प्लस फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड, जो कि हम नॉर्मली लिखते हैं। और जब आप एलसीएम लेंगे इसका तो आपको मिलेगा कितना सर, 2x इंटू एलसीएम लेने के बाद 115/100 मिलेगा। ठीक है, इधर आपको मिलेगा ऐसे ही 3x इंटू एक सौ दस बटे सौ। ठीक है, और लास्ट वाले में आपको मिलेगा 5x इंटू एक सौ पांच बटे सौ। यही होगा। 5% इंक्रीज किया तो आपने, आपने लिया 5x कॉमन, 1 प्लस फाइव अपॉन हंड्रेड, तो हो जाएगा कितना 5x। अब यहां पे देखो मैंने जानबूझ के किसी को भी कैंसिल नहीं किया क्योंकि कुछ चीजें तीनों में कैंसिल हो रही है, और जब भी आप रेशियो निकालते हैं ना तो अगर आप देख सकते हैं कि कुछ चीजें सब में कैंसिल हुई तो वो आपको करनी पड़ती है। ठीक है, तो यहां पे जैसे 100 100 100 तीनों में कैंसिल हो रहा है तभी मैं कैंसिल करूंगा, अगर किन्हीं दो में हो रहा होता तो शायद मैं कैंसिल नहीं करता। और यदि आप ऊपर कैंसिल कर देंगे तो यही होगा कि कुछ वैल्यूज दो में कैंसिल होंगी कुछ नहीं होंगी। तो इसलिए कोशिश करो कि कंसिस्टेंट रहो, एक जैसा रखो ताकि चीजें कैंसिल हो जाए। फॉर एग्जाम्पल यहां पे x, ठीक है, उसके बाद तीनों में एक नंबर है जो कि 5 से डिविजिबल है, तो जब आपने इसको 5 से डिवाइड किया आपको कितना मिलेगा सर, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। आपने इसको 5 से डिवाइड किया, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव टू ज़ा टेन। ठीक है, आपने इनको 5 से डिवाइड किया तो यहां पे तो कितना हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, है ना। अब आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तेईस इंटू दो करोगे आपको मिलेगा कितना सर, 46। तीन इंटू बाईस करोगे कितना मिलेगा सर, 66। पांच इंटू इक्कीस करोगे कितना मिलेगा सर, 105, और यही होगा आपका आंसर। जब भी आप रेशियो में कुछ कैंसिल कर रहे हैं, यदि वो तीनों के पास है तो ही कैंसिल होगा, यदि आप तीन लोगों की बात कर रहे हैं तो। ठीक है, उदाहरण के तौर पे यहाँ पे अगर आप सोच रहे हैं कि मैं सपोज यहाँ पे 22 और 24 होता तो मैं 2 से कैंसिल कर देता, नहीं, वो नहीं कर सकते आप। आपको तीनों में सेम ही चीज से कैंसिल करना है। उदाहरण के तौर पे तीनों को हमने 100 से कैंसिल किया, फिर तीनों में x था तो वो हमने हटा दिया, फिर तीनों 5 से डिवाइड हो रहे तभी हमने डिवाइड किया। अगर कोई दो हो रहे होते तो शायद मैं नहीं करता, जितना वहां पे रुक जाता वहीं पे मेरा आंसर होता। तो रेशियो जब तीन लोगों का है या तीन चीजों का है तो तभी कुछ कैंसिल होता है जब वो तीनों में हो, वरना कैंसिलेशन नहीं होता है। चलिए स्क्रीन क्लियर करने से पहले एक बार कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं, उनका आंसर भी आ रहा है ऑप्शन डी, मतलब हमने और कंप्यूटर जी ने सही जवाब दिया है। तो हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब सवाल क्रमांक पांच, A train from Salde to Ranaghat with velocity of 60 kilometer per hour, basically speed को अलग नाम दे दिया है, आप इसको फिजिक्स में पढ़ चुके हैं, and return from Ratanghat to Salde with velocity of 80 kilometer per hour. The average velocity of the train will be, ठीक है, आपको क्या दी है, आपको दो स्पीड दी है। द ट्रेन वन की स्पीड कितनी है सर, 60 किलोमीटर पर आवर। चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं क्या क्या चीज हमारे पास है। तो ट्रेन वन और यहां पे है ट्रेन टू। अब इनमें क्या हो रहा है सर, ट्रेन वन की स्पीड है तो एस वन लिख रहा हूं मैं कितनी, 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। यहां पे ट्रेन टू की स्पीड है, वेलोसिटी आप जो भी लिखना चाहे है 80 किलोमीटर पर आवर। चलिए टाइम कितना लगेगा सर, डिस्टेंस तो पता नहीं, मान लो दोनों जगह, क्योंकि भाई स्टेशन फिक्स ही है तो जो डिस्टेंस यहां होगा वही डिस्टेंस यहां होगा, है कि नहीं? यस सर। तो यहां पे टाइम लगेगा आपको टी वन हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डी अपॉन सिक्सटी। यहां पे आपका टाइम हो जाएगा T two distance upon speed, तो डी अपॉन एट्टी। चलिए आपको टाइम पता है, स्पीड पता है, आपको क्या निकालना है, एवरेज स्पीड निकालना है। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या कहता है सर, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है टोटल डिस्टेंस, ठीक है। तो यहां पे कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया सर, एक बार यहां से वहां गए, फिर एक बार वहां से वापस यहां आए, तो मतलब हो जाएगा दो बार आपने ट्रैवल किया तो टू डी, और total distance upon total time, time कितना लग रहा है सर, एक बार D upon sixty plus D upon eighty. चलिए अब हम क्या करेंगे, हमारे पास क्या ऑप्शन है सर, एलसीएम लेना पड़ेगा। जब आप एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा टू डी अपॉन यहां पे आएगा एट्टी प्लस एट्टी और सिक्सटी का एलसीएम आठ और छह हो जाएगा चौबीस, है ना, तो चौबीस होगा आपका एलसीएम टू फोर्टी, तो ये हो जाएगा इंटू फोर, ये हो जाएगा इंटू थ्री, तो four D plus two D plus three D sorry whole divide by two forty, है ना।
अब क्या मिलेगा आपको सर, ये जो 240 नीचे डिनोमिनेटर में ये रिवर्स होके ऊपर आ जाएगा, इंटू हो जाएगा। तो 240 इंटू टू करेंगे तो ऊपर आएगा 480 डी अपॉन 7d हो जाएगी आपकी एवरेज स्पीड। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। डी से d cancel, 480 divide by 7 करोगे कितना हो जाएगा सर, सेवन सिक्स फोर्टी टू, कितना बचा, 60 बचा सर। सेवन सिक्स फोर्टी टू और डिवाइड करो सर, सिक्स सेवन एट फिफ्टी सिक्स, जी हाँ बिल्कुल। कितना बचा आप सर, चार बचेगा। तो यहाँ पे फोर बाय सेवन हम लिख सकते हैं, जो कि मेरे ऑप्शन से मैच खा रहा है। 68 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार होगी। क्या आपको ये समझ में आया? ठीक है, आप ये ना सोचें कि भाई टोटल डिस्टेंस हो जाएगा तो आपने कुछ भी डिस्टेंस ले लिया, नहीं, डिस्टेंस को आप डी ही मानेंगे ताकि आसानी से कैलकुलेट कर पाए, और टाइम हो जाएगा फिर डी बाय सिक्सटी और डी बाई एट्टी। ठीक है, कई बार लोग क्या करते हैं सर, डिस्टेंस मान लेते हैं 240, लोग जो एलसीएम है वो वैसा भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें कई बार गलती हो सकती है, तो कृपया करके वेरिएबल पार्ट को ले ले, क्योंकि वो वैसे भी कैंसिल हो जाएगा इन दी एंड फाइनली। ठीक है, तो अगर आप 240 लेते हैं तो एक बार चेक कर लीजिएगा ध्यान से, कुछ गलती ना हो। ठीक है, एलसीएम लेते वक्त समझ में आया? यस सर। चलिए यहां पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर। एक बार उसके पहले कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं उनका जवाब क्या आया है। उनका जवाब भी आया option B 68 four by seven kilometre per hour. तो हमारा जवाब और उनका जवाब सही है। हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करते हैं अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक छह है हमारा, Vandana sold a table and a chair for 1050, ठीक है, with a profit of 10% on the table and 25% on the chair. सवाल समझना, उसने टेबल और चेयर दोनों बेचे मिला के 1050 पे, लेकिन दोनों की कॉस्ट प्राइस तो अलग अलग होगी और दोनों का प्रॉफिट मार्जिन भी अलग अलग है। टेबल पे केवल 10% प्रॉफिट, चेयर पे 25% प्रॉफिट। ठीक है, अगर वो यही उल्टा कर देती, अर्थात अगर वो टेबल पे 25% प्रॉफिट कमाती और चेयर पे 10% कमाती तो क्या होता, उन्हें 15 रुपए का ज्यादा प्रॉफिट होता। मतलब यहां से मैंने क्या सीख सीखी कि भैया टेबल जो है वो थोड़ा महंगा है, क्योंकि शायद उस पर अगर आपने प्रॉफिट परसेंटेज बढ़ा दिया तो आपको ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है। What is the total price of table and chair? आपको केवल क्या बताना है, उन दोनों की टोटल प्राइस बतानी है कि कुल मिला के कितने के पड़ेंगे, इंडिविजुअल आपको नहीं बताना है। ठीक है, और ये सवाल पूछा क्या गया है हमारे आदरणीय राज्य गोवा में, काफी अच्छा राज्य है ये, बहुत ही सुंदर। इसी पे हम लोग आगे सवाल सॉल्व करेंगे। अब कैसे करेंगे ये आपको सोचना है। आइए इसको देखते हैं। अब इसको देखना जो हम शुरू करेंगे वो कुछ इस प्रकार होगा कि हम टेबल के प्राइस को मान लेते हैं एक्स और चेयर के प्राइस को मान लेते हैं वाई। कौन सी प्राइस? कास्ट प्राइस। क्यों? क्योंकि हमें भाई कॉस्ट प्राइस की ही तो बात करनी है। ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस टेबल की मान ली एक्स, चेयर की मान ली वाई। अब यहां पे हो क्या रहा है सर, टेबल की प्राइस में उसका प्रॉफिट मतलब 10% वो जोड़ा, ठीक है, प्लस चेयर की प्राइस में उसका प्रॉफिट जोड़ दिया।
और इन दोनों को जोड़ने पे आया एक हजार पचास, एक हमें ये इक्वेशन मिल गई, ठीक है। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे ये आपको मिलेगा कितना sir, x plus one by ten x plus यहां पे हो जाएगा y प्लस कितना one by four y is equal to one zero five zero. और सॉल्व करेंगे इसको आप तो एलसीएम मिलेगा आपको टेन और एक ही हो जाएगा eleven x by ten plus यहां हो जाएगा फोर और एक फाइव वाई। ये कहां से आया सर, एक एलसीएम का और फिर एक डिवीजन हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। एलसीएम का फोर प्लस एक एडिशन तो हो जाएगा पांच y is equal to one zero five zero. और सॉल्व करेंगे आप इसको तो आपको मिलेगा यहाँ पे दस और चार का एलसीएम हो जाएगा बीस, तो इंटू दो और इंटू पांच तो हो जाएगा बाईस एक्स प्लस पच्चीस वाई इज इक्वल टू कितना सर, ये हो जाएगा one zero five zero into twenty, है ना। क्यों हो जाएगा भाई ट्वेंटी, दस और चार का एलसीएम लिया था आपने, आएगा बीस, साइड चेंज करेगा तो उस तरफ। यहां से आपको मिला भाई बाईस एक्स प्लस पच्चीस वाई इज इक्वल टू कितना सर, इसको डबल करेंगे तो हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, एक सौ पांच का डबल हो जाएगा दो सौ दस, तो टू वन जीरो और दो जीरो और इक्कीस हजार, ऐसा कुछ, ठीक है। अब आप जो दूसरा केस है उसको देख लीजिए सर। दूसरा केस जो है हमारे पास वो कह रहा है आपसे कि इस पे है पच्चीस परसेंट प्रॉफिट, उस पे है दस परसेंट, तो इन दैट केस इक्वेशन क्या हो जाएगी, मैं डायरेक्टली यहाँ पे ट्राई कर रहा हूं इक्वेशन लिखने का, तो डायरेक्टली हो जाएगी सर पच्चीस परसेंट प्रॉफिट मतलब एक सौ पच्चीस एक्स और यहां हो जाएगा नीचे सौ, है ना, और यहाँ पे दस परसेंट प्रॉफिट मतलब एक सौ दस वाई अपॉन सौ। सर ये कैसे आया, देखो y plus ten percent of y करोगे आप, ठीक है, एलसीएम लोगे आपको मिलेगा सौ प्लस दस वाई, सौ वाई प्लस दस वाई अपॉन सौ, ठीक है। तो वो क्या हो गया एक तरीके से सर, वो यही हो गया कि दोनों को ऐड करेंगे तो एक सौ दस ही आएगा, ठीक है। चलिए, और इनको मिला के पंद्रह रुपए ज्यादा प्रॉफिट, तो पहले एक हजार पचास था, अब एक हजार पैंसठ हो जाएगा, ठीक है। और क्योंकि आपको दोनों इक्वेशन से डील करना है तो आप सॉल्व करते वक्त चाहे तो इन इक्वेशंस को हटा के केवल डायरेक्टली यहां वाली इक्वेशन भी ला सकते हैं, ठीक है, ताकि आपका समय बचेगा। क्या थी हमारी इक्वेशन, डायरेक्टली अगर हम लाएंगे तो ये हो जाएगा एक सौ दस एक्स और एक सौ पच्चीस y is equal to one zero five zero whole divide by hundred, यही होगा, ठीक है। क्या करोगे आप सर, यहाँ पे सौ और दस एक सौ दस, यहाँ पे y और पच्चीस कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस वाई, इस तरफ आपको मिल रहा है एक सौ पच्चीस एक्स प्लस एक सौ दस y equal to one zero six five, कितना वन ज़ीरो सिक्स फाइव और देखो यहाँ पे भी नीचे सौ है, वहाँ पे भी नीचे सौ है तो उसको आप उस तरफ़ भेज के डबल ज़ीरो लगा सकते हैं। तो जाएगा one zero six five hundred, यहाँ भी हो जाएगा कितना? One zero five double hundred. अब यहाँ देखो इसको सॉल्व करने का तरीका। एक तरीका तो ये है कि भाई इक्वेशन में आप यहाँ से वैल्यू उठा के वहाँ डालो, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करो। दूसरा ये है कि आपको इन दी एंड निकालना क्या है, टोटल प्राइस निकालना है। टोटल प्राइस का मतलब हो जाएगा x प्लस वाई. तो यदि कहीं से आपको x प्लस वाई मिल जाए आपका काम हो जाएगा। मैं दोनों इक्वेशंस को ऐड कर रहा हूं, एक अटेम्प्ट मार रहा हूं कि अगर ऐसा कुछ हो जाए तो एक अटेम्प्ट है यहाँ पे कि शायद दोनों इक्वेशंस को ऐड करने पे मुझे किसी तरीके से x और y की वैल्यू मिल जाए। चलो 110x 125y equal to one zero five triple zero, ठीक है, और यहाँ पे कितना हो जाएगा सर, यहाँ पे हो जाएगा आपका 125 व x प्लस 110 y इक्वल टू यहाँ हो जाएगा one zero six five double zero, ठीक है, यही होगा। हाँ जी सर। अब यहाँ पे इसको जब आप ऐड करेंगे यहाँ मिलेगा आपको पांच, दो और एक तीन, एक और एक दो, दो सौ पैंतीस एक्स, यहाँ पे भी आपको मिलेगा दो सौ पैंतीस वाई, दोनों को ऐड करोगे तो ठीक है। और इधर पे आपको मिल जाएगा ये फाइव डबल जीरो, छह और पांच ग्यारह, और यहाँ पे हो जाएगा कितना, एक कैरी तो two one one five double zero, दो लाख ग्यारह हजार पांच सौ ऐसा कुछ है ना। चलिए आपने क्या किया, आपने ऐड किया छह और पांच ग्यारह, एक कैरी, जी हाँ बिल्कुल सही है। चलिए यहाँ पे आप 235 कॉमन ले लेंगे और अंदर बचेगा आपके पास x plus y equal to two one one five double zero. तो x प्लस वाई की वैल्यू कुल मिला के आएगी two one one five double zero whole divide by two thirty five, ठीक है। अब 235 के टेबल में 2115 आता है क्या, चेक कर लेते हैं। तो 235 के टेबल में आप 8 से करेंगे, एट फाइव ज़ा फोर्टी, जीरो यहाँ फोर ऊपर, आठ या चौबीस, चार अट्ठाईस, आठ यहाँ दो ऊपर, आठ दूनी सोलह और दो कितना हो जाएगा अट्ठारह, प्लस कर दो एक बार 235, तो यहाँ पे पांच, आठ और तीन ग्यारह, आठ और दस ग्यारह, एक और एक दो, आ गया टू वन वन फाइव, कितने जा नाइन जा, तो यहाँ हो जाएगा कैंसिल होके नाइन जा, तो 900 बचेगा आपके पास। तो कुल मिला के पूरी मेहनत का निष्कर्ष ये निकला कि x प्लस वाई हो गया किसके बराबर, 900 के बराबर। आपको निकालना था टेबल और चेयर की प्राइस मिला के, ठीक है, अलग अलग उसने पूछी नहीं, अलग अलग हम निकालेंगे नहीं, जितना पूछा है उतना ही सॉल्व करके हम आगे बढ़ जाएंगे। यहां पे क्या लगाई हमने शॉर्ट ट्रिक। आमतौर पे हम क्या करते हैं, दोनों इक्वेशंस में कुछ क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, वो करते हैं क्या नाम है उसका कि भाई दोनों का एक वेरिएबल, एक वेरिएबल का एक एक्सप्रेशन मतलब एक कोएफिशिएंट सेम आ जाए, तो इसमें कुछ मल्टीप्लाई करो, उसमें कुछ मल्टीप्लाई करो। और उससे अच्छा तो हमने क्या किया, जब सेम वेरिएबल की बात हो रही है, ठीक है, सेम वेरिएबल की बात हो रही है, या फिर आपके जो कोएफिशिएंट है वो अपोजिट हैं कि भाई इसका 110, इसका 125, तो यहाँ x का 125, y का 110, तो आप ऐड करके या एक बार सब्ट्रैक्ट करके भी सॉल्व कर सकते हैं। जब आप इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे आपको नई इक्वेशन मिलेगी, ठीक है, उसका आप यूज करके x और y की अलग-अलग वैल्यूज निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपने केवल x प्लस वाई निकाला और वहीं पे सवाल छोड़ दिया। यदि आपको सवाल बोलता कि x और y की अलग-अलग वैल्यूज निकालो, तो एक बार आप इन दोनों को माइनस करते, फिर जो आंसर आता वहां से आपको एक और इक्वेशन मिलती, उस इक्वेशन को और ये वाली इक्वेशन को दोनों को आप डील करते तो आपको आपका आंसर मिल जाता, ठीक है। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा ज्ञान सवाल के अलावा। ऑप्शन डी हमारा भी सही है, कंप्यूटर जी ने भी रजामंदी दे दी है, तो हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। चलिए सवाल क्रमांक सात है हमारा, a shopkeeper marked ten percent excess on an article, अर्थात कि जो भी उस चीज की वैल्यू थी, असल वैल्यू, उससे 10% ज्यादा मार्क किया एक शॉपकीपर ने, ठीक है, कोई बात नहीं। अब due to decrease in demand he reduce the price by ten percent, मतलब अब कोई उन्होंने प्राइस तो बढ़ा दी लेकिन मार्केट में कोई खरीदने वाला नहीं था, तो उन्होंने ज्यादा कस्टमर्स को बुलाने के लिए जो नया प्राइस था उस पे 10% गिरा दिया। कोई बात नहीं, अब देखते हैं क्या होता है उनके साथ। चलो मान लेते हैं कि हम भाई एक चीज की प्राइस है कितनी, या तो आप x मान लो या फिर आप कोई वेरिएबल ले लो 100, मान लो हमने ले लिया थाउजेंड रुपीज है प्राइस, ठीक है, तो एसपी था थाउजेंड रुपीज, ठीक है, आपने उसको मार्क किया कितने पे, तो आपका मार्क प्राइस है टेन परसेंट एक्स्ट्रा, हजार का टेन परसेंट करोगे कितना आएगा सर, सौ रुपए, बिल्कुल ठीक, तो सौ रुपए। तो अब आपका न्यू प्राइस क्या है सर, न्यू प्राइस या मार्क प्राइस था वन वन जीरो जीरो, ग्यारह सौ, ठीक है। अब क्योंकि, क्योंकि आपकी डिमांड नहीं है और आप दस परसेंट से प्राइस गिरा रहे हो, ठीक है, तो डिस्काउंट कितना मिलेगा सर, दस परसेंट किसका, जो भी एग्जिस्टिंग प्राइस है, माने ग्यारह सौ रुपए का आपको मिलेगा दस परसेंट, तो शून्य से शून्य कैंसिल, यहां पे आएगा एक सौ दस, ठीक है, तो फाइनल प्राइस हो जाएगा आपका ग्यारह सौ में से एक सौ दस माइनस कर दीजिए, कितना हो जाएगा सर, नौ सौ नब्बे। अब आपने शुरू कहां से किया था, हजार से, आप खत्म कितने पे कर रहे हैं, प्रॉफिट है या लॉस है सर, हजार से शुरू किया था, नौ सौ नब्बे पे बिक रहा है, दस रुपए का लॉस है, कितने का, दस रुपए का लॉस है, तो लॉस तो है लेकिन कितने का, दस रुपए का, तो लॉस का परसेंटेज कितना होगा सर, दस रुपए का लॉस हुआ, हजार रुपए का था और सौ रुपए से मल्टीप्लाई करके परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे, एक दो तीन, एक दो तीन, तो एक परसेंट का लॉस हुआ, कितने का, एक परसेंट का लॉस। आप चाहें तो इसे एक्स और वाई के साथ भी सॉल्व कर सकते हैं। लाइक आपने सेलिंग प्राइस को ले लिया एक्स, फिर 10 परसेंट जोड़ दिया, फिर माइनस कर दिया, डिस्काउंट दे दिया, वो सब भी कर सकते हैं। आपका आंसर आएगा सर ऐसे 9.9x आएगा, ऐसा कुछ आएगा, ठीक है। तो वो 0.1x मतलब बेसिकली कितना हो जाएगा, एक परसेंट हो जाएगा, ठीक है, या 0.99x आएगा, एक बार चेक करना, ठीक है, ये कि कितना आ रहा है, एक परसेंट लॉस आएगा इतना मुझे पता है, यदि आप एक्स वेरिएबल लेके करेंगे तब भी। तो आप चाहें तो एक्स वेरिएबल ले लें, चाहें तो वैल्यूज ले लें, जिसमें आपको इजी पड़े आप वो वाला सॉल्यूशन ले सकते हैं। कंप्यूटर जी से हमने जवाब को किया वेरीफाई, उनका जवाब भी आया है ऑप्शन ए, मतलब हमने और उन्होंने सही किया है। हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक एट है हमारा, if A can run 48 metres, ठीक है, वाइल बी रन्स 42 मीटर। कुल मिला के यहां क्या हो रहा है, इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है कि जितनी देर में ए भाई साहब 48 मीटर दौड़ते हैं, उतनी ही देर में, उतने ही समय में बी कितना दौड़ता है, 42 मीटर्स, ठीक है। यदि रेस एक किलोमीटर की है तो आपको बताना है कि ए ने बी को कितनी दूरी से हराया, ठीक है। अब यहां पे देखो, पहले आपको पता लगाना पड़ेगा कि भाई रेस कितने की, तो सर रेस है एक किलोमीटर की, पर क्योंकि दोनों के बारे में जानकारी मीटर में है तो आप इसको लिख दोगे हजार मीटर, ठीक है भाई। हजार मीटर भागना है, स्पीड कितनी है सर, 48 मीटर प्रति टाइम। अब वो टाइम सेकंड हो, 10 सेकंड हो, 5 सेकंड हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हाँ जो जितने टाइम में ये 48 भाग रहे हैं उतने ही टाइम में ये जनाब भाग रहे हैं 42। क्या आपको ये समझ में आया? ठीक है, मान लो कि अगर आप कह रहे हैं कि सर इसकी स्पीड है एक मीटर एक सेकेंड, मान लो कितनी है, एक मीटर एक, एक सेकेंड, तो अगर ये 48 मीटर भाग रहे हैं तो कितना टाइम लगेगा, 48 सेकेंड लगेंगे। क्या आपको ये समझ में आया? पर उतने ही 48 सेकंड में ये जनाब कितना भागेंगे, ये केवल भागेंगे 42 मीटर, तो इनकी स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखो 1000 मीटर का दूरी तय करना था, ठीक है। ए ने कितना दौड़ता है सर, ए दौड़ता है 48 की स्पीड पे, ठीक है, तो टाइम कितना हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। अब वो जो भी हो टाइम 48 टी है, जो भी टाइम हो, तो टाइम कितना हो जाएगा, हजार अपॉन 48। ये था आपका डिस्टेंस, ये थी आपकी स्पीड 48 मीटर्स, ठीक है। अब बी को दौड़ना है तो भाई उतने ही टाइम में, तो ये निकल गया टाइम। कैसे, क्योंकि भाई स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है, तो टाइम हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड।
ये हो गया टाइम कि कितनी देर में ए रेस कंप्लीट करेगा। अब उतनी देर में बी क्या कर रहा है सर, दौड़ तो वो भी रहा है लेकिन उसकी स्पीड है कितनी, केवल 42, तो कितना डिस्टेंस कवर करेगा वो, वो कैसे निकाला हमने सर, टाइम और वहां पे आ गई स्पीड। तो टाइम और स्पीड को जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको क्या मिल जाता है, डिस्टेंस मिल जाता है, ठीक है। तो पहले आपने पता लगाया ए की स्पीड कितनी है, ठीक है, स्पीड थी 48, डिस्टेंस था 1000, डिवाइड करके आपने टाइम पता लगाया। जो ए को टाइम लगा उतने टाइम में बी कितना डिस्टेंस कवर करेगा वो कैसे हमने पता लगाया कि भाई बी की स्पीड क्या है, बी को समय कितना लग रहा है और डिस्टेंस हम निकाल लेंगे। चलिए यहां पे जब आप सॉल्व करेंगे ये कितना आएगा सर, ये हो जाएगा सिक्स सेवन जा फोर्टी टू और सिक्स एट जा फोर्टी एट, ठीक है। ऊपर जब आप डिवाइड करेंगे यहां पे तो ये हो जाएगा फोर टू जा एट और यहां हो जाएगा कितना सर, फोर ट्वेंटी फाइव जा तो टू फिफ्टी, फिर से टू से आप डिवाइड करेंगे वन जा तो आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। वन ट्वेंटी फाइव इंटू सेवन, इतना डिस्टेंस किसने ट्रैवल किया, बी ने ट्रैवल किया। कितनी देर में, जितने में ए ने रेस खत्म कर दी वो पहुंच गया उतने देर में। सेवन फाइव थर्टी फाइव, पांच यहां, तीन ऊपर, सात दूनी चौदह और तीन हो जाएगा कितना सत्रह, एक कैरी, सात और एक आठ, एट सेवेंटी फाइव मीटर्स। तो जितनी देर में ए ने रेस खत्म की बी ने कितना कवर किया 875। दोनों के बीच का गैप कितना सर, उसने किया हजार, इन जनाब ने उतने में ही किया 875, क्योंकि इनकी स्पीड स्लो है। माइनस करेंगे आंसर आएगा 125। तो दोनों के बीच की दूरी कितनी, 125 किलोमीटर। जैसे ही ए ने फिनिशिंग पॉइंट को टच किया होगा बी उनसे 125 मीटर दूर होगा। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर, कहीं कोई शंका मन में नहीं सर। हम करेंगे यहाँ पे एक बार आंसर को वेरीफाई, उनका आंसर भी आ रहा है ऑप्शन डी। हरा रंग मतलब हमने सही सॉल्व किया है। आगे बढ़ने का सिग्नल, स्क्रीन करेंगे यहाँ पे क्लियर और मूव करेंगे सवाल क्रमांक 9। 160 share of face value twenty dollar sorry rupees hundred were purchased when the market value for the same was 120। देखो क्या हुआ, किसी चीज की शेयर जो आपको पता होंगे ये स्टॉक मार्केट में डील होते हैं, ठीक है, इनकी फेस वैल्यू कितनी है 100 रुपए, ठीक है। तो आपने लिखी फेस वैल्यू कितने की है 100 रुपए, ठीक है, और आपके नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएंगे आपके 160, ठीक है। तो कितनी हो गई यहाँ पे face total face value sir, total face value हो गई 100 शेयर इंटू 160 उनकी संख्या, तो ये हो जाएगा 16,000।
चलिए गुड इनफ। अब आपसे क्या बोल रहा है कि किसी चीज की वैल्यू थी सौ रुपए, पर आपने उसको मार्केट में कितना लिया, एक सौ बीस रुपए का लिया। तो भाई मार्केट वैल्यू है एक सौ बीस, ठीक है। अब कितनी संख्या थी सर, नंबर ऑफ शेयर तो उतने ही थे, तो नंबर ऑफ शेयर उतने ही रहेंगे एक सौ साठ। तो आपने कितने का लिया उसको सर, आपने लिया उसको, यहाँ पे आपका आंसर आएगा टोटल मार्केट वैल्यू में मल्टीप्लाई करने पे छह, आई थिंक कितना मल्टीप्लाई करो, देखो सोलह और बारह करने पे कितना आएगा सर, सोलह इंटू बारह करने पे सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू यहाँ वन ऊपर, टू वन जा टू और एक कैरी तो हो जाएगा थर्टी टू और सोलह, तो ये हो जाएगा one nine to double zero, उन्नीस हजार दो सौ रुपए है वैल्यू, ठीक है। ये पहले दो स्टेटमेंट का मतलब है। चलिए अब क्या हो रहा है यहाँ पे, ठीक है भाई, कंपनी डिक्लेयर ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड, मतलब जितनी भी वैल्यू के आपके पास शेयर हैं उसका ट्वेंटी परसेंट जो भी वैल्यू होगा उतना आपको डिविडेंड मिलेगा, ठीक है। अब यहां पे देखो ये वैल्यू है जो कंपनी के हिसाब से, ये तो आपने खरीदा है किसी और से, उससे कंपनी को मतलब नहीं है। कंपनी को किससे मतलब है, कंपनी को फेस वैल्यू से मतलब है। तो जो भी फेस वैल्यू थी उसका टेन परसेंट, उसका ट्वेंटी परसेंट, तो भाई सोलह हजार का ट्वेंटी परसेंट करेंगे तो कितना होगा, सोलह हजार का ट्वेंटी परसेंट करोगे तो ये हो जाएगा बत्तीस सौ, ठीक है। हालांकि बत्तीस सौ रुपए का यहां पे डिविडेंड मिल रहा है जो कि बीस परसेंट है, पर वो हमारे लिए बीस परसेंट नहीं होगा क्योंकि हमने कितने में लिया है, हमने तो उन्नीस दो सौ में लिया है। तो हम निकालेंगे हमारा परसेंटेज कैसे कि भाई बत्तीस सौ का मुनाफा दे रही है कंपनी, हमें कितने का पड़ा था उन्नीस दो सौ का, तो हम किस पे निकालेंगे, हम मुनाफा निकालते हैं हमारी कॉस्ट प्राइस पे, तो हमें तो उन्नीस दो सौ का पड़ा ना, भले कंपनी के लिए वो सोलह हजार का है, पर कंपनी ने जब बेचा किसी और को, उसने किसी और को बेचा, ऐसे बिकते बिकाते हमारे पास कितने का आया, उन्नीस दो सौ का आया। तो हम जो भी पैसा हमें मिलेगा कंपनी से हम उस पे निकालेंगे किस पे, उन्नीस दो सौ पे। यहां पे हो जाएगा आपका शून्य से शून्य कैंसिल, बत्तीस सौ डिवाइड बाय वन नाइनटी टू जब हम करेंगे हमारा उत्तर क्या आना चाहिए सर, पहले कैंसिल कर लेते हैं, चलिए टू से करेंगे, यदि आप डायरेक्ट या फोर से कर दो सर हो जाएगा फोर एट जा थर्टी टू, तो आठ सौ, यहां हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, कितना बचेगा और सर सोलह, थर्टी टू, फोर एट जा थर्टी टू। चलिए फिर से करेंगे फोर से तो ये हो जाएगा चार सौ, ठीक है, और ये हो जाएगा कितना बारह। फिर से करेंगे आप फोर से तो ये हो जाएगा कितना सौ और ये हो जाएगा तीन। तो भाई सौ डिवाइड बाय तीन जब आपको करना पड़ेगा आपका आंसर कितना आएगा सर, सौ डिवाइड बाय तीन करना है मतलब सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन आएगा हमारा परसेंटेज। ये परसेंटेज अलग अलग क्यों है, क्योंकि भाई कंपनी जब देती है पैसा तो उसकी वैल्यू के हिसाब से देती है, ठीक है, पर जब हम कैलकुलेट करेंगे तो वो हमें कितने का पड़ा उसके हिसाब से देंगे, ठीक है। तो ये दोनों अलग अलग वैल्यूज हो जाती हैं। खासकर शेयर के केस में आपकी दो वैल्यूज हो जाती है, एक फेस वैल्यू मतलब जो असल कीमत है कंपनी के हिसाब से, और दूसरी मार्केट वैल्यू जो कि अलग कीमत है मार्केट में आपकी पोजीशन के हिसाब से, ठीक है, ये ऊपर नीचे हो सकती है। कभी अगर कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है तो मार्केट वैल्यू ऊपर हो जाती है, कभी कम परफॉर्म कर रही है तो नीचे हो जाती है। इसके बारे में विस्तृत जानकारी यदि आपको चाहिए तो आप हमारे पास सीरीज है जहां पे हम लोग स्टॉक मार्केट सिखा रहे हैं, वो आप देख सकते हैं, परंतु पहले पढ़ाई, ठीक है, उसके बाद प्लीज ये नहीं कि शुरू हो जाओ कि सर ntse जाए भाड़ में पहले वो पढ़ लेते हैं, हाँ पहले ये खत्म करो, फिर जब छुट्टियां होंगी गर्मी की तब देख लेना, या फिर अभी जब एग्जाम से रिलैक्स हो जाओगे तब। चलिए आंसर ए हमारा भी यही आया था 16.67, इनका भी यही आया, मतलब हमने सही सॉल्व किया है। स्क्रीन हो गई है यहां पे क्लियर, और हम मूव करेंगे सवाल क्रमांक 10 की तरफ। A shopkeeper sold a bicycle to a customer at 10304 including GST, ठीक है, और जीएसटी का रेट कितना है भाई, 12% है, ठीक है। आपको क्या निकालना है, आपको एसजीएसटी निकालना है। चलो मान लीजिए आपकी सेलिंग प्राइस थी x, इसमें आपने जोड़ा 12% का टैक्स और जोड़ जोड़ा के ये पड़ी 1304 की। चलिए तो x plus twelve percent of x is equal to एक हजार दस हजार तीन सौ चार। यहां पे आप करेंगे 100 तो भाई hundred x plus twelve x equals to कितना हो जाएगा, एलसीएम लेने के बाद तो ये हो जाएगा 100 और यहां जाएगा तो 10304। यहां पे आप सॉल्व करेंगे एक सौ बारह x equals to one zero three zero four upon hundred, तो x की वैल्यू आएगी one zero three zero four into hundred whole divide by एक सौ बारह, ठीक है। अब आपको डिवीजन करना है, डिवीजन कैसे करोगे, 112 और 10304 पहले 2 से कर लो सर, 2 5 जा 10, 2 6 जा 12, ठीक है। यहां पे 2 से करोगे तो 5 1 5 2 हो जाएगा, है ना, 5152, 52 का डबल करेंगे, दो और दो चार, एक बार चेक कर लो, टू फाइव जा टेन, वन किया, टू फाइव जा टेन और टू टू जा फोर, ठीक है। चलिए 56 और फाइव वन टाइट अभी भी कैंसिल होगा 2 से, तो टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, अट्ठाईस हो जाएगा ना यहाँ पे, यस सर, ये हो जाएगा 28 और यहाँ पे हो जाएगा कितना सर, ये हो जाएगा 2 से करेंगे तो टू टू जा फोर, वन, ये हो जाएगा टू फाइव जा टेन, एक टू सेवन जा फोर्टीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। फिर से अगर आप टू फोर से करना चाहे शायद 4 से भी हो जाएगा, तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, ठीक है, शायद 7 से भी हो जाए, पर पहले 4 से कर लेते हैं, ठीक है। चलो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, कितना बचा एक सत्रह, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, फिर कितना बचा एक और सोलह, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, तो six forty four divide by seven into hundred, x की वैल्यू आएगी सिक्स फोर्टी फोर और दो जीरो इंटू हंड्रेड और डिवाइड बाय सेवन, सेवन से देखो कैंसिल हो रहा है क्या, सिक्स फोर्टी फोर सर सेवन कितने जा, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, हाँ हो रहा है सर, सेवन वन जा सेवन, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सेवन टू जा फोर्टीन, नाइन टू डबल जीरो, कुछ कैलकुलेशन में एक बार चेक कर लो, ठीक है। कितना आया एक्स की वैल्यू? सर एक्स की वैल्यू आई नाइन टू डबल जीरो। चलिए तो ये तो हो गया आपका सेलिंग प्राइस। अब टैक्स कैसे निकालोगे? सर टैक्स निकालेंगे one zero three zero four minus nine two double zero, तो ये हो गया जीरो फोर, तीन में से दो गया तो एक और दस में से नौ गया तो ग्यारह सौ चार रुपए। सर आंसर होगा ग्यारह सौ चार। प्रभु प्रभु एक मिनट सुनिए, आपको एस जी एस टी बोला है, मतलब सर देखो जो जीएसटी होता है वो होता है एक हजार, मान लो यहाँ पे जीएसटी आया ग्यारह सौ चार रुपए। अब ये जो ग्यारह सौ चार रुपए ये दोनों को मिलेगा, कितना, स्टेट को भी सेंटर को भी, ठीक है। तो आप क्या करोगे, ये पूरा जो अमाउंट है इसको सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट आधा आधा बांट लेंगे। तो आप भी क्या करोगे, आधा आधा बांट के आंसर क्या मार्क करोगे, 552। तो ये बेसिकली ट्रिक क्वेश्चन था जहां पे आपको एक बहुत ही सामान्य सी जानकारी पूछी गई थी, केस से संबंधित सवाल पूछा गया था कि भाई एसजीएसटी बता दो। आप जैसे आंसर देखते ग्यारह सौ चार आप मार्क कर देते, लेकिन वो टोटल टैक्स है, सेंट्रल गवर्नमेंट का भी है स्टेट गवर्नमेंट का भी है। जो भी जीएसटी कलेक्ट होता है यहाँ पे, जो भी जीएसटी लगाया जाता है उसका पैसा आधा आधा बांटा जाता है। तो आधा गया 552 स्टेट के पास, आधा गया सेंटर के पास, इसलिए आपका आंसर क्या होना चाहिए, 552। कंप्यूटर जी एक बार हमारा जवाब वेरीफाई कर दीजिए, उनके हिसाब से भी आंसर आ रहा है बी 552, तो मतलब ये हमारा सवाल सही है। हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। चलिए सवाल क्रमांक 11, What must be subtracted from 21, 38, 55 और 106 so that the remainders are proportional। ठीक है, तो भाई 21 में से कुछ माइनस करना है, वो जो कुछ है वो 38 में से भी माइनस करना है ताकि इनका प्रोपोर्शन किसके बराबर हो जाए भाई, 55 अपॉन एक्स माइनस एक सौ छह अपॉन एक्स, ऐसा कुछ। ठीक है, चलिए क्या करेंगे आप सर, वैल्यू पुट करने के लिए सॉल्व करना पड़ेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 21 अपॉन एक्स इंटू एक सौ छह minus x is equal to अड़तीस माइनस एक्स और यहां पे हो जाएगा पचपन माइनस एक्स। चलिए जब आप मल्टीप्लाई करेंगे 21 इंटू एक सौ छह, ठीक है, माइनस एक सौ छह एक्स माइनस इक्कीस एक्स और लास्ट में आएगा minus minus plus x square. ठीक है, इधर पे आएगा अड़तीस इंटू पचपन, मैं भी मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूं क्योंकि शायद कुछ कैंसिल हो जाए इस उम्मीद में, माइनस एक बार होगा अड़तीस इंटू एक्स, एक बार होगा पचपन इंटू एक्स और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एक्स स्क्वायर, क्योंकि दोनों जगह पे एक्स स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, आप सारे नंबर्स को एक तरफ ले आइए और वैल्यूज को उस तरफ भेज दीजिए, तो यहां आपको मिलेगा, मान लीजिए यहां पे आपने किया भाई इक्कीस इंटू एक सौ छह माइनस अड़तीस इंटू पचपन Is equal to कितना हो जाएगा सर, ये दोनों वैल्यू जो नेगेटिव है हो जाएंगी पॉजिटिव, तो एक सौ छह एक्स प्लस इक्कीस एक्स माइनस अड़तीस एक्स माइनस पचपन एक्स, ठीक है। अब इसको कीजिए आप सॉल्व, कितना मिलेगा आपको, देखो इनको अभी मल्टीप्लाई ना करो क्योंकि हो सकता है ये कैंसिल हो जाए, ठीक है। यहां पे आपको मिलेगा छह और एक सात, one twenty seven x minus अड़तीस और पचपन, आठ और पांच हो जाएगा तेरह, एक कैरी, पांच और तीन आठ, एक नौ, माइनस नाइनटी थ्री एक्स, ऐसा ही कुछ होगा। क्या किया आपने सर, आठ पांच हो जाएगा तेरह, पांच और तीन आठ एक नौ। अब जब आप इनको मल्टीप्लाई तो करना ही पड़ेगा, पर पहले हम बाकी सब चीजें सॉल्व कर लेते हैं, उसके बाद इनको देखते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको माइनस करने पे कितना मिलेगा सर, सात में से तीन गया तो चार बचेगा, बारह में से नौ गया तो तीन बचेगा, थर्टी फोर एक्स हो जाएगा हमारा यहाँ पे आंसर। तो हम क्या करेंगे, इनको मल्टीप्लाई करके अब सॉल्व कर लेते हैं। तो one zero six into twenty one, तो ऊपर आएगा एक सौ छह, नीचे आएगा कितना, six to twelve, one carry, two zero zero one, two one जा टू, तो जाएगा दो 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 छह, कितना दो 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 छह माइनस पचपन इंटू अड़तीस करोगे तो अड़तीस इंटू पचपन, एक बार मल्टीप्लाई करके दूसरी बार सेम लिख देंगे, एट फाइव जा फोर्टी, जीरो यहाँ फोर ऊपर, पांच और तीन कितना हो जाएगा पंद्रह, चार उन्नीस, एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे यही होगा, यस सर। तो शून्य नौ नौ और एक दस, एक और एक दो, two zero nine zero is equal to thirty four x. चलिए माइनस कीजिए फटाफट, तो कितना था आपके पास सर, टू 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 सिक्स था, उसमें से टू जीरो नाइन जीरो माइनस, तो यहां बचेगा छह, बारह में से तीन नौ गया तो तीन बचेगा, यहां पे हो जाएगा एक सौ छत्तीस। तो आपको मिलेगा कुल मिला के एक सौ छत्तीस इक्वल टू चौंतीस एक्स। आप डिवाइड करेंगे तो एक सौ छत्तीस बटे चौंतीस करने पे आपको मिलना चाहिए एक्स। चौंतीस इंटू चार करो कितना आता है सर, फोर फोर आएगा सिक्सटीन, फोर तीन ट्वेल्व, वन थर्टीन आ गया। तो एक्स की वैल्यू कितनी सर, डिवाइड करने पे आएगा फोर, तो यहां पे आंसर आएगा एक्स की वैल्यू फोर। मतलब चारों में से क्या माइनस करोगे, फोर माइनस करोगे, तब आपका आंसर आएगा क्या, तब आपकी जो वैल्यूज आएंगी वो आपस में प्रोपोर्शन में होंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोपोर्शन को यूज करके हमने यहाँ पे आंसर निकाला। आप एक इसमें शॉर्ट ट्रिक ये यूज कर सकते हैं कि या तो चारों ऑप्शन को डाल के देखते जाओ, जैसे यहाँ पे 21 माइनस चार करोगे कितना आएगा सत्रह, अड़तीस माइनस चार करोगे आएगा चौंतीस, सत्रह बटे चौंतीस मतलब एक बटे दो। यहाँ पे पचपन में से चार करोगे इक्यावन, एक सौ छह में से चार करोगे एक सौ दो, इक्यावन और एक सौ दो हो जाएगा वन इस टू टू। तो इस तरीके से आप यहाँ पे चारों ऑप्शन डाल करके देख सकते हैं कि आपका आंसर मैच हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल जब आप यहाँ पे माइनस करेंगे इक्कीस माइनस आठ करोगे कितना मिलेगा सर, सात करेंगे तो चौदह, आठ करेंगे तो मिलेगा तेरह।
और नीचे तेरह तीस, कोई रेशियो नहीं बन रहा। यहाँ पे भी करोगे तो कुछ अलग ही रेशियो बनेगा जो कि आपके दोनों पक्षों के बराबर नहीं आएगा। तो एक हो गया ये प्रॉपर मेथड, दूसरा हो गया शॉर्ट ट्रिक जिसमें आप आंसर पुट करके देख सकते हैं, आपकी मर्जी एग्जाम में आप कौन सा यूज करना चाहेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर, एक बार आंसर को हम मैच कर लेते हैं। आंसर क्या आ रहा है? ऑप्शन सी हमारा भी आ रहा है, कंप्यूटर जी का भी आ रहा है, मतलब हम दोनों ने सवाल को सही तरीके से सॉल्व किया है। चलिए स्क्रीन क्लियर हो गई है, अगले प्रश्न की ओर हम करेंगे रुख। अब सवाल क्रमांक 12 है हमारा कि यदि एक ट्रायंगल की हर एक साइड की लेंथ आपने इंक्रीज कर दी 20 परसेंट से, तो आपका एरिया कितना इंक्रीज हो जाएगा ये आपको बताना है। अब सोचने वाली बात यह है कि तर सीन तीन साइड तो होती है, तीनों को आपने 20 20 20 बढ़ा दिया तो एरिया बढ़ जाना चाहिए 60 परसेंट से, और आपके इसी डाउट को और ज्यादा वेरीफाई करता है ये आंसर, लेकिन ये तरीका गलत है, ठीक है। इस तरीके से सीधे सीधे इंक्रीज नहीं होता। और तीनों साइड के बारे में दिया है तो बेसिकली यहां पे ऐसा फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा जो कि तीनों साइड के लिए मान्य होता है। अर्थात कौन सा फॉर्मूला? जी हाँ बिल्कुल हम यूज करेंगे हीरोन्स फॉर्मूला, जो कि होता है S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। चलिए अब यहां ध्यान दीजिए, जब आपकी एक्चुअल साइड है ए बी सी और जब 20 परसेंट इंक्रीज हो जाएंगी तो क्या होगा, ठीक है। आपकी एक्चुअल साइड है ए बी और सी, इसमें 20 परसेंट इंक्रीज करना मतलब A plus twenty percent of A, है ना। सॉल्व करोगे इसको यह आएगा 120 बटे 100 ए, जिसको आप कैसे लिखते हैं, आप इसको ऐसे लिखते हैं कि भाई 1.2 ए के बराबर होगा ये, कितना 1.2 ए, क्योंकि आप लोग पहले एलसीएम फिर करोगे ऐड तो 120, ऐसे ये कितना हो जाएगा 1.2 बी और ये कितना 1.2 सी, कुछ इस तरीके से हो जाएंगे आपकी नई साइड्स। आपकी साइड्स आ गई आपके पास। अब आप क्या करोगे सर, अब हम निकालेंगे सेमी पेरीमीटर, वो कितना हो जाएगा सर से, अब जब सारी साइड्स हो गई है 1.2 से इंक्रीज तो सेमी पेरीमीटर भी 1.2 से इंक्रीज हो जाएगा, चाहे तो निकाल के देख लो, ठीक है। तो जब आप साइड्स को एक पर्टिकुलर वे से इंक्रीज करेंगे तो वो पूरा का पूरा वैसे ही इंक्रीज हो जाएगा, कितना 1.2 एस हो जाएगा, ठीक है, एज कंपेयर टू पहले वाला। अब यहां पे देखो कैसे निकालते हो एरिया सर, तो न्यू एरिया हो जाएगा हमारा कितना 1.2 एस, ठीक है, अंदर आएगा 1.2 एस माइनस 1.2 ए, ठीक है, ऐसे ही 1.2 एस माइनस 1.2 बी और लास्ट में आएगा 1.2 एस माइनस 1.2 सी। चलिए अब आप क्या करेंगे सर, यहां पे हम निकालेंगे न्यू एरिया इक्वल टू, हम यहां प्रयास करेंगे कि ऐसा कुछ हो जाए कि जो हमारी वैल्यूज हैं वो पुराने वाले एरिया से मैचिंग हो जाए। तो ये 1.2 एज इट इज, ठीक है, तो न्यू एरिया मैं यहां लिख देता हूं ये 1.2 एज इट इज यहाँ पे आया एस, इन दोनों में से आएगा एक 1.2 कॉमन, तो इंटू 1.2 एस माइनस ए, इनमें से भी एक कॉमन तो 1.2 इंटू एस माइनस बी, और तीसरे वाले से भी 1.2 कॉमन तो आपके पास बचा एस माइनस सी। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे आपने लिया 1.2 इधर से 1.2 उधर से 1.2, तीसरा वाला 1.2, चौथा वाला, ये सब अभी फिलहाल रूट के अंदर है। और यहाँ आपके पास बच रहा है कुल मिला के S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। चलिए अब यहाँ पे जब भी रूट के बाहर निकालो तो आपको पेयरिंग चाहिए होती है, तो आपकी पेयरिंग 1.2 1.2 की बन जाएगी, तो ये 1.2 एक बार बाहर, 1.2 दूसरी बार बाहर, अंदर आ गया आपके पास S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। चलिए ये हो गया आपका ओरिजिनल फॉर्मूला। तो जो नया वाला एरिया है, न्यू एरिया है, वो कितना है सर? वो हो जाएगा 1.44, क्योंकि 12 का स्क्वायर होता है 144, डेसिमल लगाओगे 1.44 इंटू एक्चुअल एरिया, मतलब नया एरिया 1.44 टाइम्स है एक्चुअल एरिया का। तो कुल मिला के कितना इंक्रीज हो गया सर? अगर हम ऐसे देखें तो न्यू एरिया में इंक्रीज हम कैसे निकालेंगे? तो भाई न्यू एरिया हो गया 1.44 ए, इसमें से माइनस कर दो पूरा ए, मतलब पुराना वाला एरिया। अब जब आप माइनस करोगे आपको मिलेगा ए कितना हो जाएगा कॉमन, तो 1.44 माइनस 1 दैट इज 0.44 का इंक्रीज हुआ है। ये बेसिकली 0.44 क्या है? ये आपका परसेंटेज है, ठीक है। इसमें अगर आप कैलकुलेट करना चाहेंगे परसेंटेज तो ए से ए कैंसिल इंटू 100, क्योंकि इतना इंक्रीज हुआ, डिवाइड बाय जो एक्चुअल था इंटू किया 100, तो आपको मिल गया कितना 44%। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। तो आप चाहें तो यहीं से अपना आंसर निकाल सकते हैं कि नया एरिया जो है वो पुराने वाले का 1.44 है, अर्थात कितना है 44% इंक्रीज है। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में नहीं सर। यहां से निकालना आंसर थोड़ा समय बचाएगा। और ये पूरा मेथड है कि भाई 1.44 में से पहले ओरिजिनल कितना था वो माइनस किया, ओरिजिनल माइनस करने के बाद ये पता चला कि इंक्रीज कितना हुआ, उस इंक्रीज को नए पुराने वाले से डिवाइड किया और इंटू 100 किया तो 44% आ गया। ठीक है, एक बार कंप्यूटर जी से वेरीफाई कर लेते हैं, उनका आंसर भी आ रहा है ऑप्शन डी, तो मतलब उन्होंने और हमने सही सॉल्व किया है। हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक 13, 35% income of A is equal to 25% income of B. ठीक है, इसको हम गणित की भाषा में कैसे लिखेंगे सर? 35% of A is equal to 25% of B. चलिए जब आप इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो 35 बटे सौ into A is equal to 25 बटे सौ इंटू बी, है ना। अब क्योंकि दोनों के पास डिवाइड बाय 100 है तो कैंसिल हो जाएगा। 35 यहाँ पे हो जाएगा आपका कितना, तो ये हो जाएगा आपका 35a is equal to 25b। अभी सवाल पूरा पढ़ा भी नहीं, अभी हमने केवल जो दिया था उसके हिसाब से सॉल्व कर रहे हैं, जितना हमें पता होना चाहिए। तो a अपॉन बी कितना हो जाएगा, 25 डिवाइड बाय 35, मतलब पांच बचे बटे सात, ये होगा आपका कैंसिल करने के बाद। अब सवाल में देखते हैं हमने जो पहला स्टेटमेंट था उसको पूरा यूज करके ये आंसर निकाल लिया, कितना 25 बटे पैंतीस मतलब पांच बटे सात। सवाल में क्या बोल रहा है, ratio of their income A and B, तो भाई ए एंड बी तो उनकी इनकम ही थी ना, तभी तो उसका 35 और 25 परसेंट निकाला। तो हमने बेसिकली पहले स्टेटमेंट का यूज करते करते ही अपना आंसर निकाल दिया, कितना फाइव इज टू सेवन। क्या आपको ये समझ में आया भाई, ए का 35 परसेंट तो ये ए की इनकम है उसका 35 परसेंट, ये बी की इनकम है उसका 25 परसेंट, दोनों है बराबर। आपने सॉल्व किया, ए और बी का आया फाइव इज टू सेवन। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। एक बार कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं, उनका आंसर भी आया फाइव बाय सेवन, मतलब हमने सही सॉल्व किया है। सवाल आपने देख लिया, सॉल्व कर लिया, आंसर आ गया, इजी था। चलिए स्क्रीन करेंगे हम क्लियर। और अब अगला प्रश्न है हमारा कि यदि एक ट्रायंगल का आपने बेस डिक्रीज किया है थर्टी परसेंट, ध्यान रखना क्या किया है, डिक्रीज किया है यहां पे, ठीक है, और साथ ही साथ उसका हाइट को इंक्रीज किया गया है, तो एक को डिक्रीज किया एक को इंक्रीज किया है, आपको बताना है कुल मिला के कितना डिक्रीज आएगा। कुछ एग्जाम में यही डिक्रीज की जगह केवल यहां लिख देंगे कितना परसेंटेज चेंज आएगा, ठीक है, और आपके ऑप्शन में लिख देंगे भाई इंक्रीज डिक्रीज इंक्रीज डिक्रीज, तो आपको परसेंटेज भी चेक करना है और बड़ा है या घटा है वो भी चेक करना है। कई बार व्यक्ति क्या करता है जल्दबाजी में कि भैया आंसर आ गया बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, तीस परसेंट, वो देखा बाजू में देखा ही नहीं कि सवाल में इंक्रीज डिक्रीज पूछा था कि नहीं पूछा था, सीधे सीधे मार्क करके आपने आगे बढ़ गए। तो उसमें क्या होता है भाई, आपका आंसर मैथमेटिकली करेक्ट है, लेकिन क्योंकि एमसीक्यू मार्क करते समय आपने ध्यान नहीं दिया तो आपकी गलती हो सकती है। यहां पे ऐसा कुछ नहीं है फिलहाल, यहां पे हमें साफ साफ बोल दिया कि भाई डिक्रीज हो रहा है, बस बता दो कितना हो रहा है, ठीक है। चलिए पहले हम देखते हैं कि भैया क्या हो क्या रहा है बेस के साथ। सर बेस को आपने तीस परसेंट घटा दिया है, तीस परसेंट कैसे निकालते हैं सर, ऐसे जो आपने लिखा वैसे एलसीएम लेंगे, माइनस करेंगे तो hundred B minus thirty B upon हो जाएगा कितना सौ, तो ये हो जाएगा सेवेंटी अपॉन हंड्रेड बी। चलिए हाइट जो है आपकी उसको आपने इंक्रीज किया है पच्चीस परसेंट से, तो पच्चीस बटे सौ इंटू एच यहां पे हो जाएगा आपका एलसीएम हंड्रेड एच प्लस पच्चीस एच होल अपॉन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा कितना एक सौ पच्चीस एच, ठीक है, एक सौ पच्चीस बटे सौ एच। चलिए आप चाहें तो इन्हें कैंसिल भी कर सकते हैं, ये हो जाएगा सेवन बाय टेन, ठीक है, और ये हो जाएगा फाइव बाय फोर।
चलिए, तो हमने नई ब्रेथ निकाल ली, नई हाइट निकाल ली है। कितना निकाला हमने ब्रेथ और हाइट वो हम लिख लेते हैं एक बार। तो पूरा कैलकुलेशन करने के बाद ब्रेथ हो जाएगी सेवन बाय टेन बी, ठीक है, नई वाली बी वन लिख लो इसको, और हाइट हो जाएगी कितनी, फाइव बाय फोर एच, ठीक है। चलिए एरिया निकालने के लिए तो न्यू एरिया हो जाएगा आपका हाफ इंटू नया बेस जो कि हो जाएगा बी वन और नया हाइट जो कि हो जाएगा एच वन, ठीक है। तो हाफ, अब आपको कंपैरिजन करना है पुराने वाले, तो पुराने वाले को वापस लाना पड़ेगा। तो आप लेके आए यहाँ पे सेवन बाय टेन बी और हाइट को लेके आए नई वाली तो पुरानी वाली फाइव बाय फोर एच। चलिए जो एक्चुअल फॉर्मूला है उसे वैसा का वैसा रहने दो, जो एक्स्ट्रा है जो नए आए हैं उनको बाहर निकाल दो। तो यहाँ सेवन बाय टेन आ जाएगा बाहर, फाइव बाय फोर आ जाएगा बाहर, क्योंकि ये दोनों ही तो एक्स्ट्रा है ना, बाकी पूरा तो हमारा असल फॉर्मूला ही है। असल क्या है, half into B into H ही है जो कि अभी तक रहेगा। चलिए वन जा टू जा, आंसर आया सेवन अपॉन एट और ये पुराना एरिया है तो ए। तो हमारा जो नया एरिया आया है वो पुराने एरिया का कितना है, सेवन बाय एट है। <clears throat> इससे हमें क्या पता चलता है कि जी हाँ सवाल में सही है, डिक्रीज ही हो रहा है। सर आपको कैसे पता? प्रभु न्यूमरेटर छोटा डिनोमिनेटर बड़ा है, मतलब डिक्रीज हो रहा है, क्योंकि जब आप इसको सॉल्व करेंगे डेसिमल में आपका आएगा तो ए की वैल्यू कम करनी पड़ेगी, ऊपर की वैल्यू छोटी नीचे की वैल्यू बड़ी, मतलब फ्रैक्शन क्या है छोटा है, वन से कम है, है ना। <clears throat> चलिए अब गैप कितना है, कितना डिक्रीज होगा सर? पहले था ए, अब हो गया सेवन बाय एट ए, तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे माइनस करने पे आएगा वन बाय एट ए, इतना डिक्रीज हुआ। डिक्रीज का परसेंटेज कैसे निकालेंगे सर? डिक्रीज परसेंटेज निकालने के लिए कितना डिक्रीज हुआ, किस पे डिक्रीज हुआ और इनटू हंड्रेड, तो ए से ए कैंसिल, वन बाय एट इंटू सौ करेंगे, आपका आंसर आएगा कितना, डिवाइड करोगे तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। <clears throat> कितना डिक्रीज, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपने निकाला नया एरिया कितना है, यहाँ निकाला गैप कितना है, फिर उस गैप का परसेंटेज निकालने के लिए आपने जो गैप था divide by actual value into hundred, actual value मतलब जो ओरिजिनल एरिया था वो, ठीक है। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नहीं सर। हम करेंगे यहाँ पे एक बार आंसर को वेरीफाई। ऑप्शन डी सही है हमारा भी और <clears throat> कंप्यूटर जी का भी, मतलब हमने सही सॉल्व किया है। Sorry for the disturbance. Screen करेंगे हम यहाँ पे क्लियर और मूव करेंगे हमारे अगले पार्ट की तरफ जो कि है आपके लिए बहुत जरूरी जानकारी। अब हमने हमारी जो Magnet Brains की वेबसाइट है उसे फुल्ली फंक्शनल कर दिया, मतलब आपके लिए यहाँ पे अब सब कुछ अवेलेबल है। और ऐसा हमने क्यों किया है? क्योंकि हमारे यूट्यूब पे बाईस हजार से ज्यादा वीडियोस हैं अभी आज की तारीख में, और हर दिन नए वीडियोस अपलोड होते रहते हैं, नए सेशंस आते रहते हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट के, अलग-अलग पार्ट्स के, अलग-अलग चैप्टर्स के। और हमें ऐसा डर हमेशा लगा रहता है कि कहीं आपके काम के वीडियोस गुम ना जाएं, कहीं वो खो ना जाएं इस पूरे ज्ञान के सागर में। तो उसको हमने क्या किया, हमने सागर को अलग-अलग चैनल्स में बांट दिया, अर्थात अलग-अलग क्लासेस के हिसाब से बांट दिया है। फॉर एग्जांपल अगर आप ntse पढ़ना चाहते हो तो यहाँ पे ntse का अलग से एक सेक्शन है, आप उस सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से ntse के अंदर जो भी हम पढ़ा रहे हैं वो सारी चीजें यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाती हैं। भाई maths है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, मैथ है, सोशल साइंस है, आपको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है, जो भी कॉन्सेप्ट लर्न करना है, उसके वॉच नाउ के टैब पे क्लिक कीजिए, आपको एक चैप्टर वाइज लिस्ट मिल जाती है, उस चैप्टर में कितने सेशन है उनकी संख्या मिल जाती है। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे भाई कितने हैं लेक्चर, तो भाई नंबर सिस्टम में सत्रह लेक्चर हैं, उन सब की आपको यहाँ पे लिस्ट दी गई है। आपको जो लेक्चर पढ़ना है, जो सेशन पढ़ना है, उसके टैब पे क्लिक कीजिए, वॉच नाउ पे क्लिक कीजिए, आपका वो सेशन खुल जाएगा कुछ इस प्रकार, जैसा कि हूबहू यूट्यूब पे होता है। हाँ, बल्कि यहाँ पे एक बात अच्छी है कि यहाँ पे ना एडवर्टाइजमेंट है, ना कोई डिस्ट्रैक्शन है, ना कोई नोटिफिकेशन है, केवल और केवल पूरा पूरा ध्यान आपका किस पे रहता है, पढ़ाई पे रहता है। तो वो चीज सुनिश्चित करने के लिए आपका ध्यान ना भटके और आप टाइम समय ना वेस्ट ना करें, इसलिए हमने ये वेबसाइट आपके लिए स्पेशली डिजाइन की है। बस आपको करना क्या है, गूगल पे Magnet Brains डालना है, आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी, वहां पे आप आसानी से सारे वीडियोस देख सकते हैं। And with this we come to the end of our NTSE session, जिसमें हम पढ़ रहे थे sat, उसका Stage 1 Subject था maths. ठीक है, हमने क्या किया इस सेशन में, हमने इस सेशन में जो हमारे previous year questions थे दो हज़ार उन्नीस बीस के बेसिकली, जो कि आपके किस टॉपिक से संबंधित थे, बेसिक ऑपरेशन और arithmetic, या फिर कुछ लोग इसे commercial mathematics भी बोलते हैं। ठीक है, उसके हमने करीबन पंद्रह बीस सवाल सॉल्व किए, आपको ये सारे सवाल समझ आए होंगे, ऐसी हमारी आशा है। आपको क्या करना है, आपको करना है छोटा सा होमवर्क, ये सारे क्वेश्चन एक बार दोबारा सॉल्व कर लें फटाफट, ताकि आपकी स्पीड बिल्डअप हो जाए। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट और कि भैया सेशन को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड यस वीडियो को शेयर जरूर करें, क्योंकि ज्ञान जितना बांटोगे उतना ही आपका भी उस ज्ञान में वृद्धि होगी। बाकी तो अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon.